तो हेलो फ्रेंट्स यहाँ पे मैं आपको शोग करने वाला हूँ HyperOS का एक न्यू फीचर जिसका नाम है Shutdown Confirmation तो यह वाला फीचर असल में Xiaomi के स्मार्ट फोन्स में चाइना रीजन में Mi Watch 12.5 में ही हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल चुका था और अब मैंने जब अपना YT Studio यहाँ पे Open किया तो मैंने यहाँ पे यह चकाउट किया कि यहाँ पे Shutdown Confirmation पे दुबारा से यहाँ पे Views आने स्टार्ट हो चुके हैं यानि कि Normal से कुछ ज़्यादा ही Views यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है तो इसलिए मैंने यहाँ पे यह एक और दूसरी वीडियो इसके रिगारें यहाँ पे Create कर रहा हूँ यहाँ पे मैं आपको Show करने वाला हूँ कि यह Shutdown Confirmation असल में यहाँ पे क्या है और यह हमारा यहाँ पे किस तरीके से वर्क करता है तो इसको Open करने के लिए आपको Simply Settings में जाना है Settings में जाने के बाद आपको Scroll Down करना है Scroll Down करने के बाद आपको यहाँ पे एक Option मिलेगा जिसका नाम है Privacy and Security So, मैं आपको पहले ही यह चीज यहाँ पे Show कर देता हूँ कि यह वाला फीचर केवल चाइना रूम में ही अविलेबल है Miware 12.5 से ही अब Hyper OS भी यहाँ पे आ चुका है और Hyper OS 2 की भी तैयारी हो रही है आपको Simply Security पे जाना है Security पे जाने के बाद आपको सबसे पहरे ही Shutdown confirmation का एक Option देखने के लिए मिल जाएगा So, यह वाला फीचर हमारा कैसे वर्ट करेगा अगर आपने इस वाली Option को Turn Off कर रहा है So, कोई भी आपका Phone यहाँ पे Easily Switch Off कर सकता है लेकिन अगर आपने इस वाली Option को Turn On कर लिया Turn On करने के बाद अगर आप यहाँ पे Lock Screen में जाएंगे Lock Screen में जाने के बाद अपने Phone को यहाँ पे Power Off करेंगे So, आप से यह यहाँ पे Lock Screen का Password पूछेगा जैस तरीके से इसने मुझसे यहाँ पे पूछा और अगर आपने Password यहाँ पे Type नहीं किया So, आपका Phone कोई भी यहाँ पे Switch Off नहीं कर सकता So, अब इस वाले Feature को रोपने के लिए हमारा क्या Method है? आपको Simply इसको Turn Off कर लेना है So, इसका एक disadvantage यह है कि आपका Phone कोई भी Reboot कर सकता है Power Button को Hold करके So, यहाँ पे Xiaomi को Future में Shutdown Confirmation में एक और Setting कोई ऐसी Add करनी चाहिए कि कोई भी Power Button को भी Hold करके Phone को Reboot यहाँ पे न कर सके और अगर Xiaomi इसमें कामयाब हो गई So, यहाँ पे Shutdown Confirmation पूरी तरीके से 100% एकदम Perfect Feature यहाँ पे बन जाएगा लेकिन अभी के लिए कोई भी आपका Device Power Off कर सकता है Power Off नहीं बलकि Reboot कर सकता है So, आपका कोई भी आपका Device यहाँ पे Power Off तो नहीं कर सकता है इस वाले Feature की Help से So, क्या आप इस वाले Feature को यूज़ कर रहे है चाइना रूम में कमेंट नाओ एंड सब्सक्राइब नाओ So, क्या आपका कर सकता है